स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में और आज हम बात करेंगे जो हमारे देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ bipin rawat ji, जो हमारे बीच में नहीं रहे हैं। आ, कल जो एक दुर्घटना हुई बारह बज के बीस मिनट में जो उनका हैलीकॉप्टर क्रैश हुआ, तो bipin rawat जी, उनकी पत्नी, उनको मिलाकर चौदह जो लोग वहाँ पर सवार थे, जिसमें से तेरह लोगों की वहाँ पर मृत्यु हो गई। आ, तो हम हमारी तरफ से इन वीर योद्धा को श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं और बाकी जो लोग हैं हम उनको श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं हमारी तरफ से कि आज हमारे देश में से एक बहुत बड़ी हस्ती, एक योद्धा जो आज यहाँ से चले गए हैं लेकिन सदा हमारे दिल में बने रहेंगे। बहुत चीज़ों को लेकर आज हम बात करेंगे, इनके जीवन को लेकर कि इनको जन्म, देखिए हमारी तरफ से एक छोटी सी श्रद्धांजलि यही है कि आज हम इनको याद कर लें, इनके जन्म से, जिनका जन्म कहाँ हुआ, इनके बारे में और इनका एक सफ़र कैसा रहा। तो आज बस इसी बात में, इस वीडियो में उसी बात को हम चर्चा करने वाले हैं। और जो एक हैलीकॉप्टर है जिसमें ये सवार होकर आए थे, तो थोड़ी बहुत हम उसके बारे में भी बात करेंगे। तो एक बार फिर से हम इनको श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं, श्रद्धांजलि देते हैं अपनी तरफ से, जो सी डी एस, जो पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ रहे हैं इनके लिए। ओके, तो जो ये हादसा हुआ था तकरीबन बारह बज के बीस मिनट पे जब ये हादसा हुआ, तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें लगाई जा रही थी कि कुछ नहीं हुआ होगा। मतलब जब मैं न्यूज़ देख रहा था तो ये चीज़ें हो रहा था कि यार नहीं, ये ठीक होंगे, कुछ नहीं हुआ, एक क्रैश हुआ है, निकल के आ जाएंगे, जीवित होंगे, हाँ चोट लगी होगी। लेकिन ये नहीं सोचा था कि जब न्यूज़ धीरे-धीरे बाहर बाहर आने लगी तो वहाँ पर पता चला कि एक व्यक्ति ही जिंदा बचे हैं और उन व्यक्ति को लेकर भी ये उम्मीदें जताई जा रही थी कि वो bipin rawat जी ही हैं। लेकिन शाम होते होते ये सारी चीज़ें साफ हो गई कि वो bipin rawat जी और उनकी पत्नी और जो बाकी जो लोग सेना के जो अधिकारी हैं वो जो थे अब वो नहीं रहे हैं। तो हमारी तरफ से एक छोटी सी श्रद्धांजलि इनको अर्पित करते हुए थोड़ा सा हम इनके जीवन के बारे में जानेंगे। देखिए इनके बारे में जितना कहें उतना कम है। इन्होंने जो सेना में रहते हुए कार्य किए उनके लिए उनको इनके बारे में जितना कहें वो भी कम है। देखिए ये वो इंसान जिन्होंने आ, हमारे देश में मेक इन इंडिया के तहत जो हमारे देश में एडवांस टेक्नोलॉजी के तहत हथियार बनने हैं, ये उन्होंने ही इन्होंने ही शुरुआत की थी bipin rawat जी ने। इन्हीं के प्रयास से ये चीज़ें शुरू हो पाई थी भारत में कि एडवांस लेवल के जो हथियार जो हैं वो सेना को दिए जाएँ, यहीं बने वो चीज़ें। तो bipin rawat जी, इनका पूरा नाम बिपिन लक्ष्मण सिंह रावत, जिन्हें हम जनरल bipin rawat के नाम से जानते हैं, वो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे। जनरल रावत जी का जन्म जो था वो 16 मार्च 1958 को उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल ज़िले में चौहान राजपूत परिवार में हुआ।
और जो जनरल रावत जी की जो माँ माता जी हैं वो परमार वंश से थी। देखिए इनके पूर्वज हरिद्वार जिले से मायापुर से आकर गढ़वाल के परसई गांव में रहने लग गए थे और जब वहाँ रहने लगे थे उसी कारण से इनको परसारा रावत कहलाएंगे। देखिए रावत जो एक जो वर्ड है ये एक टाइटल है, मिलिट्री का टाइटल है जो राजपूतों को गढ़वाल के शासकों ने दिया था। और इनके पिता लक्ष्मण सिंह रावत वो भी सेना में लेफ्टिनेंट जनरल पद से रिटायर हुए थे। और जो bipin rawat जी हैं इन्होंने ग्यारहवीं गोरखा राइफल की पांचवीं बटालियन से उन्नीस सौ अठहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी एट से अपने करियर की शुरुआत की थी। शिक्षा की बात करें, इन्होंने अपना करियर कहाँ से शुरू किया, तो देखिए रावत जी ने जो अपना, जो शुरुआती जो शिक्षा है वो देहरादून के कैम्ब्रियन हॉल स्कूल, शिमला में सेंट एडवर्ड स्कूल और भारतीय सेना अकादमी जो देहरादून में है वहाँ से शिक्षा ली थी। यहाँ से उन्होंने, यहाँ से उन्हें स्वॉर्ड ऑफ ऑनर दिया गया था। वे फोर्ट लीवेनवर्थ जो अमेरिका में है, defence service staff college Wellington और हायर कमांड कोर्स में ग्रेजुएट भी कर रहे, ग्रेजुएट भी रहे हैं। उन्होंने मद्रास यूनिवर्सिटी से डिफेंस स्टडीज़ में एमफिल की, मैनेजमेंट में डिप्लोमा किया, कंप्यूटर स्टडीज़ में भी डिप्लोमा किया। 2011 में इन्हें सैन्य मीडिया सामरिक अध्ययन पर अनुसंधान के लिए चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी जो मेरठ में, वहाँ से इनको डायरेक्टर, डायरेक्ट ऑफ फिलोसफी से सम्मानित किया गया था। तो ये चीज़ें थी। अब जो यहाँ पर आपको पता है कि जो सीडीएस का जो पद था वो भारत में पहली बार 2019 में बनाया गया था। अब ये जो bipin rawat जी हैं, ये पहले जनरल जो प्रमुख जो हमारी जो तीन सेनाएं हैं, थल सेना, जल सेना, वायु सेना, तो ये जो थल सेना के चीफ हुआ करते थे, जनरल हुआ करते थे वहाँ पर। यहाँ से इनको 2019 में जो ये पद बनाया गया था, 2020 में इन्होंने लगभग एक जनवरी, एक जनवरी 2020 को इन्होंने, देखिए 30 दिसंबर 2019 को सीडीएस का पद बनाया गया था, 1 जनवरी 2020 को उन्होंने उस पद को ग्रहण किया था। क्लियर। जो पैंसठ साल की उम्र तक उस पद पर रहने वाले थे ये। और ये जो पद था, इसका मकसद क्या था कि देखिए हमारे देश में जो कारगिल युद्ध हुआ था तो उस वक्त बहुत ज़रूरत आ पड़ी थी कि एक ऐसे पद की जो आर्मी, नेवी और एयरफोर्स को सही तरीके से इफेक्टिव वे से कोऑर्डिनेट कर सके, तो वहाँ से जुट पड़ी और तब जाके यहाँ पर 2019 में उस पद को बनाया गया था। तो रावत जी ने दिसंबर 1978 से कमिश्नर ऑफिसर 11 गोरखा राइफल बने थे। इकतीस दिसंबर 2016 को इनको थल सेना का प्रमुख बनाया गया था, यानी चीफ ऑफ चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनने से पहले ये थल सेना के प्रमुख थे, मतलब वहाँ पे जनरल थे। उन्हें पूर्वी सेक्टर में वास्तविक नियंत्रण रेखा कश्मीर घाटी में और पूर्वोत्तर में कामकाज का अच्छा अनुभव रहा। खास बात आप लोगों को ये पता होनी चाहिए कि जो bipin rawat जी और उन जो ये बटालियन जो थी 11 गोरखा राइफल में पोस्ट हुए थे, ये वही थी जहाँ पर इनके पिता रह चुके थे, यानी पिता और पुत्र दोनों ने भारतीय सेवा, भारतीय सेना में काम किया है।
अब जो इनको सम्मान मिले, देखिए जितना कहें उतना ही कम है जो इनको सम्मान, मतलब कि बात करना इनके लिए कि बहुत इन्होंने किया है हमारे देश के लिए, बहुत कुछ। हम सदा आभारी हैं इनके, इन जो फिर भी थोड़ा मोटा हमारी तरफ से प्रयत्न है वो करने की कोशिश कर रहे हैं कि परम विशिष्ट सेवा मेडल इनको दिया गया, उत्तम युद्ध सेवा मेडल इनको दिया गया, अति विशिष्ट सेवा मेडल इनको दिया गया, युद्ध सेवा मेडल और सेना मेडल इन्हें दिया गया था। अब थोड़ी बहुत हम ये बात कर लेते हैं कि हुआ क्या था कि जो हैलीकॉप्टर था Mi-17V जो एक क्रैश हो गया था तमिलनाडु में बुधवार को। तो यहाँ पर क्या था, bipin rawat जी और तेरह अपने अपनी पत्नी और तेरह लोगों के समेत इनकी जब ये जा रहे थे तो ये हैलीकॉप्टर जो, जो था वहाँ पर क्रैश हुआ। देखिए ये हैलीकॉप्टर उड़ा था सुलूर स्थित आर्मी बेस से जब इन्होंने इस हैलीकॉप्टर ने उड़ान भरी थी तो ये नीलगिरी जिले में कुन्नूर में क्रैश हो गया था। अब ये जो हैलीकॉप्टर है यही है Mi-17V V five है। तो ये क्या है, देखिए ट्विन इंजन मल्टी पर्पस हेलीकॉप्टर है, ट्विन इंजन मल्टीपर्पस, तो इसका ध्यान रखना। तो Mi-17V 5 जो है ये एम आई एट का एडवांस वर्जन है, ठीक है। एडवांस कहाँ से ये किस देश से हमने लिया है, ये रूस से हमने लिया है, रूसी कंपनी इसको बनाती है। अब क्या है क्या नहीं है इसके बारे में थोड़ी चर्चा करें तो देखिए काफ़ी उन्नत किस्म का हेलीकॉप्टर माना गया है, काफ़ी एडवांस किस्म का इसको हेलीकॉप्टर माना गया है, क्योंकि कोई जो वी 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 आई पी मतलब कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी इसी हेलीकॉप्टर में कहीं जाते हैं तो इसी हेलीकॉप्टर में जाते हैं, इसी में ही सफ़र वो करते हैं। तो दुनिया का सबसे एडवांस ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर है ये। और इसे सेना में जो ट्रांसपोर्ट है, फायर, फायर सपोर्ट है, ये मतलब कि ट्रांसपोर्ट के अलावा बहुत सारी चीज़ों में इसका यूज़ किया जाता है। रक्षक दल में भी, सर्च एंड रेस्क्यू में भी इसका यूज़ किया जाता है, कार्गो ट्रांसपोर्ट में इसका यूज़ किया जाता है। इवन जो मैंने जैसे कहा कि इसका इस्तेमाल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से लेकर जो वी वी आई पी हैं उनके उनसे लेकर आर्मी ऑपरेशन तक में इसका यूज़ किया जाता है। और दुनिया के करीब साठ देश बारह हज़ार से ज़्यादा एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करते हैं। रूस से लिया है हमने ये। अच्छा, थोड़ी बहुत मैं आपको यहाँ पर जानकारी दूँ तो जैसे कि मैंने कहा कि आ, एक medium twin twin turbine helicopter है। इसका इस्तेमाल heavy lift transport, V V I movement, rescue mission के लिए किया जाता है। मिलिट्री के लिए तीन क्रू मेंबर के साथ छत्तीस सैनिकों को ले जा सकते हैं, छत्तीस हज़ार किलो तक का भार उठा सकता है। हालाँकि वी वी आई पी के लिए तैयार किए गए इस विशेष हेलीकॉप्टर में अधिकतम बीस लोग ही सवार हो सकते हैं और वहाँ पर एक है, इस हेलीकॉप्टर में एक टॉयलेट भी है। दुनिया के करीब साठ देश, जैसे कि मैंने कहा साठ देशों में बारह हज़ार से ज़्यादा एम आई सेवनटीन का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब यहाँ पर ये है कि इसके पास क्या-क्या हथियार इसके अंदर हम फिक्स कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आती हैं कि इसके अंदर एस एट रॉकेट, एक twenty three M M machine gun, P K T machine gun, A K M sub machine gun, इन सब चीज़ों से ये लैस हो सकता है। मतलब रक्षा के साथ साथ ये यहाँ से इसे मतलब एक छोटे मोटे युद्ध अभ्यास में या फिर युद्ध में भी इसका यूज़ किया जा सकता है। अब इसकी स्पीड की बात करें तो देखिए आठ मीटर पर सेकंड की रफ्तार से ये ऊंचा उठ सकते हैं और ये इसकी जो गति है वो ढाई सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, और यहाँ पर दो अगर इसके फ्यूल टैंकों को एक साथ फिट किया जाए तो एक हज़ार पैंसठ किलोमीटर तक इसकी स्पीड बढ़ाई जा सकती है और छः हज़ार किलोमीटर तक की ऊंचाई उड़ सकता है। टोटल इसके अंदर जो भार है वो सात हज़ार चार सौ नवासी, seven thousand eight four hundred eighty nine kilometre kilogram ही इसका जो भार है, ही क्या मतलब बहुत ज़्यादा है। अब यहाँ पर रक्षा मंत्रालय ने कब इसके लिए ऑर्डर दिया था? देखिए हमने एट्टी अस्सी एम आई हैलीकॉप्टर का ऑर्डर दिया था रूस से 2008 में, वन पॉइंट थ्री अरब डॉलर में इसका मतलब ये डील हुई थी। और भारतीय एयरफोर्स को एम आई हैलीकॉप्टर की डिलीवरी 2011 से शुरू हो गई थी। 2013 में 36 एम आई सीरीज़ के हेलीकॉप्टर हमें मिले थे। हालांकि रक्षा मंत्रालय ने दो हज़ार बारह तेरह में के दौरान इकहत्तर एम आई हेलीकॉप्टर का ऑर्डर दिया था। भारत में Mi-17V की जो आखिरी जो मतलब कि ख़त्म हुई कि भाई हाँ अब सारे आ गए हैं, वो 2018 में मिल गई थी। और भारतीय एयरफोर्स ने अप्रैल 2019 में Mi-17V हेलीकॉप्टर की रिपेयर, ओवरहॉल और फैसिलिटी का उद्घाटन किया था। अमेरिका रक्षा विभाग ने 2011 में अफगान सेना ने 63 Mi-17V5 देने के लिए आ, मतलब कि ये डील की थी, जिसकी डिलीवरी कजान हेलीकॉप्टर लिमिटेड ने अक्टूबर दो हज़ार दो हज़ार चौदह में की थी। तो ये एक छोटा सा मेरी तरफ से श्रद्धांजलि इनको अर्पित करते हुए तो हम अपने पूरे परिवार की तरफ से bipin rawat जी को एक श्रद्धांजलि, श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं।